हालो प्यारे बच्चों इस वीडियो में ये है हमारा क्लास 7 ये है क्लास 7 की मैथ है यहाँ पर दिया है चैप्टर 1 है इंटीजर तो इंटीजर में हमारा 0, 1, 2, 3, माइनस 1, 2, 3 ये से भी नमबर आते हैं कारा क्लोजर प्रापर्टी अब ये इंटीजर के साथ हमें चेक करना है क्लोजर प्रापर्टी किसमे किसमे कारे करती है तो अगर हम बात करें इसमें से कोई भी नमबर ले लिया जाए जैसे माइनस 2 हो गया फिर इसके बाद अगला हम ले लेते हैं मानलीजे 1 हो जाए तो 1 एड़ करेंगे तो माइनस 1 आएगा ये भी हमारा इंटीजर है ये भ इंटीजर्स आर क्लोजड अंडर एडिशन अब नेक्स्ट हम सब्रेक्शन में आ जाते हैं तो माइनस 2 ले लेते हैं और इसमें से हम सब्रेक्ट करते हैं यानि 1 ये हमारा बन जाएगा माइनस 2 माइनस 1 इकल टू माइनस 3 हो जाएगा ये भी हमारा इंटीजर है और ये भी integer है integer में से integer को subtract किया गया तो देखा गया ये भी integer मिला और दूसरा नंबर भी हम ले सकते हैं जैसे 3 हो जाए और इसमें से हमने 5 subtract किया तो minus 2 आया ये भी हमारा integer था ये भी integer था और हमने subtract किया तो हमें integer मिला इसका मतलब है कि जो closure property होती है वो हमारा under subtraction होता है अर्थात मिलेगा integer are closed under subtraction दोनों हमारे सही हो जाएंगे अब under multiplication में आएंगे कोई भी number हमने integer ले लिया जैसे माली जी 2 ले लिया और दूसरा number हमने minus 3 ले लिया दोनों integer हैं और जब multiply करेंगे तो minus 6 आएगा तो integer में जब integer का multiply किया गया तो हमें integer मिला अर्थात हमारा जो closure property होता है वह multiplication में भी कारी करता है next आजाएंगे under division अगर हम 2 में 3 से divide करते हैं तो हम देखेंगे यह हमारा जो value मिलेगी वह आई नहीं मिलेगा यानि integer नहीं आएगा तो हमें क्या मिला integer में जब integer से divide किया गया तो हमने देखा integer नहीं मिल रहा है इसका मतलब हो गया closure property जो होती है वह division में कार नहीं करती है तो यह हमारा cancel हो जाएगा तो closure property under addition होगा under subtraction होगा under multiplication होगा लेकिन हमारा under division नहीं होगा तो thanks for watching इस तरह की वीडियो को देखने के लिए चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें